वेल्कम टू विराट आई सेखेडमी सहारनपूर हमने करंट अफेर्स का इससे पहले एक सेशन किया था आज ही हमारा करंट का सेकेंड सेशन है आप ध्यान से सुनिएगा इसको करंट का इससेशन शुरू करने से पहले मैं आपको ये बात रिवैंट कराना चाहूंगा कि हम आपको कुछ PDF भी प्रोवाइड कराएंगे करंट की तो आप वैसे चाहें तो इस सेशन को इस लेक्चर को सुनकर इसका नोट्स भी बना सकते हैं और PDF तो आपको मिल ही जाएगी वैसे बहतर ये रहेगा कि आप इसका नोट्स बनाएंगे तो चीज़े याद भी हो जाएंगे तो लेट्स स्टार्ट पहला आज का जो इवेंट है वो जम्मो और कश्मीर से रिलेटेड है आप जानते हैं कि जम्मो और कश्मीर में जो Article 370 था उसका अब्रोगेट कर दिया गया है तो उसकी जगह पर अब क्या किया गया है कि जम्मो और कश्मीर को दो यूनिन टरिटरी में बार्ट दिया गया है एक यूनिन टरिटरी बनाई गयी है जम्मो और कश्मीर और दूसरी यूनिन टरिटरी बनाई गयी है लद्दाक तो जम्मो और कश्मीर को अलग से यूटी जो बनाय गया है तो इसमें एक इंपॉर्टन प्रोविजन ये हुआ है कि नवंबर के मह में 2nd November को इस जम्मू और कश्मीर का और लद्दाक का और साथ में इंडिया का भी एक नया पॉलिटिकल मैप इशू किया है गौर्वर्मेंट ऑफ इंडिया ने एक नया राजनीतिक मानचित्र जारी किया है इसमें इसमें जम्मू और कश्मीर नाम का जो यूनिन टरिटरी बना है इसमें पाकिस्तान अधिकरत कश्मीर के दो जिलो को भी इस पॉलिटिकल मैप में दिखाया गया है शो किया गया है कौन कौन से दो जिले शो किये गये हैं एक पाकिस्तान अक्यूपर्ड कश्मीर का एक जिला ह मीरपुर और दूसरा जिला है मुझाफराबाद जो उधर के P.O.K की कैपिटल भी है तो इसके साथ क्या हो गया इसके साथ अब जेंट के यूनिन टरिटरी जो है इसमें जिलो किसंग क्या हो गया है 22 यानि 22 डिस्टिक्ट्स अब इस पॉलिटिकल मैप के साथ शामिल माल लि लेह के बारे में इंपॉर्टेंट पाइंट यहां पर यह है कि इस यूटी के कॉंस्टिटूशन के बाद यानि गठन के बाद जो लदाख यूनिन टरिटरी का लेह जिला है ये एरिया वाइज छेतरफल में इंडिया का सबसे बड़ा जिला बन गया है तो अगर कुश्च काफी हुए हैं काफी स्टेंड ओफ राय इंडिया चाइना के बीच में तो इस पर हम एक सेपरिट वीडियो बनाकर इंडिया चाइना रिलेशन्स को इंटरनेशल रिलेशन्स यानि आई यार के संदर में अलग से समझेंगे तो फिलाल आप बस इतना जान लीजिए मैं फि और कश्मीर नाम के यूटी में पाकिस्तान अक्विपड कश्मीर के दो जिलो को भी सम्मेलित दिखाया गया है एक जिले का नाम है मीरपूर और दूसरे का नाम है मुझाफराबाद जो उधर है अभी यानि पॉलिटिकल आक्यूपेशन उनके उपर अभी पाकिस्तान का है लेकिन उन्हें पॉलिटिकल मैप बनाकर इंडिया ने अपने एरिये में शो किया है नेक्स्ट जो बजट आया था 2021 का उसमें नैशनल लॉजिस्टिक्स पॉलिसी आई है देखो लॉजिस्टिक्स जो शब्द है ये इंग्लिश में इसका मतलब है कि जो ट्रांस्पोर्टे चीजों को तो यह सब लॉजिस्टिक्स का पार्ट है तो 2021 में नैशनल लॉजिस्टिक्स पॉलिसी बनाए गई है और इसमें इंपॉर्टेंट प्रोविजन ये है पहला कि इसमें जितने भी वेयर हाउस इंडिया में है उन सब की जियो टैगिंग की जाएगी अब यह जिय जियो टैगिंग मतलब लोकेशन बताएगा वो तो जितने भी वेयर हाउस हैं यानि भंडार भंडारन ग्रह जहां पर अनाज चावल इस तरह की चीज़ें रखी जाती है उनके जियो टैगिंग होगी दूसरा मचली और नाशपाती इन दो आइटम्स के लिए कोल्ड स्टो कोर्परेशन ओफ इंडिया और जो केंद्रिय भंडारन निगम है सेंट्रल वेयर हाउस कोर्परेशन इन दो यह दोनों मिलकर वेयर हाउस बनाएंगे इंडिया में वेयर हाउस यहां भंडार गरह होता है जहां स्टोर किया जाता है खादेपदार्थों को और यह जो वेयर सेक्टर दोनों मिलकर कि इसको कंस्टर्ट करेंगे और एक बहुत इंपर्टन प्रोविजन इस नेशनल लोजिस्टिक्स पॉलिसी का यह है कि यह जो वेर हाउस बनेगा धाचागत जो प्रोजेक्ट्स हैं उसमें सरकार उसे बढ़ावा देने के लिए अपनी तरफ से कुछ फाइनेंस की सुविधा देती है तो वीजी एफ के तहत आल्मोस्ट बीस प्रतिशत की सुविधा दी जाती है फाइनस की यानि अगर सो रुपिया खर्च होंगे तो बीस सरकार अपनी तरफ से फाइनस करेगी ताकि प्राइवेट सेक्टर मोटिवेट हो और आ गया है और वेरहाउस बनाने में देश को आसानी हो जाए तो यह वायबिलिटी गैप फंडिंग याद रखिएगा ये सुविधा दी जाएगी वेरहाउस बनाने में ट्रिपल पी मोड में चलेंगी आजकल तो वैसे भी आप देखी रहे हैं कि जितना भी रेलवे है वो धीरे धीरे प्राइवेटाइज कुछ चीज़े उसमें की जा रही है तो अग्रिकल्चर ट्रेन भी ट्रिपल पी मोड यानि पब्लिक प्राइवेट पार्टनर्शिप मोड में रन हो नेक्स्ट इसी नेशनल लोजिस्टिक पॉलिसी का एक पार्ट है कि ऐसे आइटम्स जो पैरिशेवल आइटम है पैरिशेवल यानि जो जल्दी सड़ जाते हैं तो जल्दी सड़ जाने वाले आइटम्स के लिए एक स्पेशल स्कीम लांच की जा रही है जिसका नाम है क्रि वेशी उड़ानी ओजना उन आइटम्स के लिए है जो जल्दी खराब हो जाते हैं तो ऐसे फूड आइटम्स को देश के फार फ्लंग एरियास में ले जाने के लिए दूर दरास के छेत्रों में ले जाने के लिए ये बाई एर एक प्लैन बनाया गया है गौर्रमेंट आफ इ एरियास को स्पेसिफिकली इसका एडवांटेज मिलने जा रहा है क्रिशी उड़ान योजना का याद रखियेगा नेक्स्ट जो जैविक उत्पाद हैं जैविक उत्पादों को भी बढ़ावा देना इस पॉलिसी का पार्ट है और इसके लिए एक नैशनल इजैविक बाज इसके बाद हमारा इशू है जिसका संबंध है आंध्रप्रदेश से हम जानते हैं कि एक नया स्टेट तेलंगाना बनाया गया था और आंध्रप्रदेश अलग स्टेट अंध्रप्रदेश से अलग होकर बनाया गया था तो आंध्रप्रदेश की विधान सभाने एक अमरावती यहां एक capital बनेगी दूसरी capital बनेगी विशाका पटनम में और तीसरी राजधानी बनेगी आंधरप्रदेश के शहर कुर्नूल में अब इनमें विशेष्टा क्या होगी तीन capital में किस तरह से administration को और government के काम को डिवाइड किया जाएगा तो अमरावती में जो capital बने बनेगी वो नियाएक राजधन यानि judicial capital बनेगी तो इसलिए ये provision बनाया गया है श्रीकृष्णा कमिटी एक बनी थी वहां ताकि वहां पर जो resources हैं जो administration है वो विकेंद्री करत हो यानि decentralized administration हो इसलिए सारा प्रावधन किया गया यानि एक जैसा विकास हो पूरे प्रदेश म नेक्स्ट इशू है भारत में टिड्डियों के अटेक का पिछले दिनों काफी चर्चाओं में टिड्डियों का अटेक भारत में रहा जिसने फसलों को एगरी कल्चर को बहुत बड़ा loss दिया और पाकिस्तान की तरफ से जो लगने वाली पश्चिमी सीमा भारत की वहां से टिड्ड्डियों का अंग्रेजी में लोकस्ट कहते हैं तो गुजरात और राजिस्थान से जनवरी 2020 में इनका आना शुरू हुआ था टिड्डियों का और इनका देखे टिड्डू का जो समू है जो गुर्प है टिड्ड्डियों का ये दिन में उड़ता है और काफी दू 2000 मील तक उड़ान भर लेती है अपने लाइफ साइकल में और एक दिन में 1500 किलोमेटर तक उड़ सकती है तो दिन में ये टिड़ियां ग्रुप में चलती हैं समू में उड़ान भरती हैं इंडिवीजिल उड़ान नहीं भरती और दिन में उड़ती हैं और रात को कहीं बैठ ज तो जहां यह बैट जाती है पूरा का पूरा खेत चट कर जाती है यानि अगरी कल्चर को तो पूरा तभा बरबाद ही कर देती हैं तो दिन में यह उड़ता है रात में खेतों में रुख जाता है और जब खेतों में रुखता है तो फसल खा जाएगा सारी यह जो टिड़ी है actually ये किडे कहे जाते हैं ocean cutty bandy यानि सब tropical किडे हैं ये जो टिड़ियां है लंबी दूरी तक उड़ सकते हैं दुनिया में इनकी 6 जातियां पाए जाती है भारत में 4 टाइप की टिड़ियां पाए जाती है लेकिन संपूर्ण अगर संसार में विश्व में देखें तो 6 टाइप की टिड़ियां पाए जाती है और especially ये जून और जुलाई में यानि बरसात के महीने में इनका परकोप ज़ादा दिखाई देता है 150 किलोमेटर पर डे तक उड़ सकती है जैसा मैंने भी डिसकस किया आपसे और भारत में मैंने आपसे डिसकस अभी किया कि चार टाइप की टिड़िया पाए जाती है चार प्रजातिया है इनके नाम एक तो शहर के नाम पर ये बॉम्बे जो मुंबई हो गया है तो वहाँ के नाम पर एक टिड़ी की एक प्रजाती है जिसे Bombay Locust कहते हैं एक Desert Locust है, रेगिस्तानी टिड़ी, कुछ Migratory Locust है, प्रवासी टिड़ीयां और Tree Locust भी हैं, तो चार टाइप की हैं, Tree Locust, Bombay Locust, Migratory Locust और Desert Locust, तो चार टाइप की टिड़ीयां पाई जाती हैं तो अब next question यह उठता है, कि क्या टिड़ीयों के बारे में कोई पहले से चेतावनी का कोई organization देश में मौझूद है, तो बिलकुल मौझूद है और यह organization का जो head office है, टिड़ी चेतावनी दल यह Locust Warning Organization, LWO, इसका headquarter है फरीदाबाद में फरीदाबाद हरियाना का जो डेली सेट जेसेंट सिटी, NCR में आता है और जो टिड़ी चेतावनी संगठन है, Locust Warning Organization है यह ministry of agriculture में आता है, क्रिशी एवं किसान कल्यान मंतराले के अंडर में काम करता है और जिस क्रिशी मंतराले के जिस विभाग के अंडर में काम करता है, जिस निदेशाले के अंडर में काम करता है उस विभाग का नाम है, निदेशाले का नाम है वनस्पती, सरक्षन, संग्रोध, एवं संग्रे निदेशाले इंग्लिश में बोलेंगे डिरेक्टरेट ओफ प्लैंट, प्रोटेक्शन, कुरेंटाइन, एंड स्टोरेज तो ये एक डिरेक्टरेट है जो एगरिकल्चर मिनिस्ट्री केंडर में आता है और इसी केंडर में फरीदाबाद इस्थित ये लोकस्ट वार्निंग और्गिनाई जिशन आता है नेक्स्ट हमारा इशू है करेंट अफेयर्स में जिसका संबंध है राम मंदिर प्रकरण से आप लोग जानते हैं कि 9 नमंबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर निर्मान के पक्ष में फैसला दिया तो इसमें कुछ पाइंट्स बनते हैं एक्जाम के रिलेटर्ड एक्जाम से संबंधे एक तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राम मंदिल निर्मान के लिए एक ट्रस्ट बनेगा और इस ट्रस्ट का जो नाम रखा गया है वो नाम इंपॉर्टन्ट है इसका नाम है श्री राम जन्म भूमी तीर्थ छेत्र श्री राम जन भूमी तीर्थ छेत्र ये इस ट्रस्ट का नाम है second important point है कि इसमें 15 members होंगे 15 members इसमें रखे जाएंगे और इन 15 जो trust members होंगे इसमें ये शर्ट बनाए गई है कि एक trustee का एक member का दलित होना अनिवारी है वो 67 एकड लेंड मंदिर बनाने के लिए दी जाएगी और जो मस्जिद बनाने के लिए जमीन दी जाएगी उसका भी provision इस judgment में Supreme Court ने रखा है तो मस्जिद बनाने के लिए 5 एकड जमीन दी जाएगी यानि मंदिर बनाने के लिए लेंड दी जाएगी 67 एकड और मस्जिन निर्माण के लिए 5 एकड इसके अलावा एक important point ये भी है कि government की इसमें कोई रोल नहीं होगा इस राम मंदिर के निर्माण में government का कोई रोल नहीं होगा government सिर्फ एक काम किया है government ने कि एक रुपिये का एक token एक symbolic grant दी है जिसे आप चंदा कह सकते हैं एक रुपिये का सांकेतिक एक grant अनुदान दे दिया है सरकार ने केंदर सरकार ने इसके अलावा इसमें सरकार का कोई रोल नहीं होगा ट्रस्ट जो बना है उसका अध्यक्ष बनाए गया है महंत न्रत्य गोपाल 10 को तो इस 15 members के ट्रस्ट के अध्यक्ष बनाए गया है महंत न्रत्य गोपाल 10 और एक और important point है जो kind of अगर नहीं भी discuss करेंगे तो common sense से भी आप इस option को लगा सकते हैं कि ट्रस्ट के सभी members का हिंदू धर्म से होना compulsory बनाए गया है अनिवारिय बनाए गया है next information है next point है लखनो declaration देखो एक तो इंडे नेशन मुमेंट में हम लखनो declaration पढ़ते हैं तो वो लखनो declaration लगए यह current affairs का लखनो declaration है अभी आप लोग ने newspaper में पढ़ा होगा कि लखनो में defense expo हुआ था यनि रक्षा प्रदर्शनी टाइप एक आयोजन हुआ था लखनो में जिसका नाम था defense expo 2020 तो उसे defense expo में अफरीका के कुछ देशों के साथ Indian government की meeting हुई थी और अफरीका के देशों का representation किया था वहाँ के रक्षा मंतरियों ने तो कहने का essence यह हुआ कि अफरीका के 50 अफरीकन देशों के रक्षा मंतरी और भारत ने command रूप से signature किया और signature जिस समझोते पर किया वो समझोता यह है कि आतंकवाद का विरोध करेंगे दोनों यानि इंडिया भी और अफरीका के 50 देश भी और यह जो signature हुआ है जो समझोता हुआ यह जो सहमती बनी जो agreement बना इसी को लखनो declaration कहा गया है तो सभी हस्ताक्षर करता क्या कोशिश करेंगे सभी signature आतंकवाद को रोकने की कोशिश करेंगे तो लखनो declaration आप confused मत होईएगा आप याद रखिएगा कि यह current जो लखनो declaration है यह international moment वाले लखनो घोशना से अलग करेंट का जो अगला इशू हमारा है उसका समंद्ध है साइंस कॉंग्रेस से साइंस कॉंग्रेस एक ऐसा इवेंट है जो हर साल इंडिया के लग लग सिटीज में आयोजीत होता है और इसमें साइंस समंदी चीजों अपर discussion होता है तो जो 107 यानि जो अभी latest जो हुआ इस सा करनाटक की कैपिटल बेंगलूरू में और किस ने इसको और्गनाइज किया University of Agricultural Sciences में यह हुई इसका इन्योगरेशन उद्गाटन प्रधानमंतरी ने स्वें किया था और इसकी जो थीम थी वो थी Science and Technology Rural Development विज्ञान एवं प्रध्योगी की क्रामियन विकास यह इसका थीम रखा गया था थीम यानि जिसके इर्दगिर्द इस पर discussion होता है उलेशने बात यह है कि 106 वी जो Science Congress थी इससे previous जो Science Congress थी उसका आयोजन हुआ था जैलंदर में पंजाम में last year और उसका जो आयोजन हुआ था वो एक University है जैलंदर के पास लेवली Professional University LPU वहां उसका आयोजन किया गया था तो कई बार एक्जाम में थोड़ा confusion हो जाता है जैसे option दे दिया कि 107 वी Science Congress कहां हुई 106 पूछ लिया और उसने option में बैंगलूरू भी लिख दिया और जैलंदर भी लिख दिय तो क्योंकि current में हमने पढ़ा है बैंगलूरू तो जल्दवाजी में हडवड़ी में कई बार गलत मार्क हो जाता है तो इध्यान रखिएगा वो 106 वी थी और ये 107 वी यानि 107 थे नेक्स्ट इशू है देश में स्वचता को लगातार बढ़ावा देने की कोशिश की जा रही है और स्वच भारत का भीयान विदेश में चली रहा है कहीं सालों से तो उसके संदर में एक national cleanliness ranking यानि रास्ट्रिय स्वचता ranking बनाई जा रही है यह जो स्वचता ranking बनती है इस ranking को बनाता है जो केंद्रिय आवास और शहरी मामलों का मंत्रा ले है तो यह बनाता है इस तिमाही में देखा जाएगा कि कौन सा शहर ज्यादा साफ रहा फिर जुलाई से सप्टमबर की ranking अलग देखी जाएगी फिर अक्टूबर से दिसंबर की ranking अलग देखी जाएगी तो इस तरह से तिमाहियों में इसको बाटा गया है और फिर इसको जो classify किया गया है वो शहर क projection की साफ से भी किया गया है यहनि एक लाक से तीन लाक वाले शहरों की ranking अलग बनेगी अलग तीमाही के लिए बनेगी दो तो जह दौझ जिए जादा रधार बादेश का city है और दूसरा जारा खंट का city है जमशैदबूर तो यह टो एक बढ़र होता रहे गा लेकिन आप य धियान रखेंगे कि जो रास्टे सबसे रैंकिंग है इसे केंद्री आवास और शहरी मामलों का मंत्रा ले इसको तयार करता है नेक्स्ट हमारा करंट अफेर्स का इशू है लोकपाल से सम्बंदित लोकपाल जिसका अवधारना सबसे पहले हम जानते हैं स्वेडन में शुरू हुआ था जिसे ओमबर्समेन कहते थे और इंडिया में लोकपाल काफी लंबे समय तक यथार्थ नहीं बन पाया हाला कि लोका शिकायत दर्ज कराने का प्रावधान अभी भारत के लोकपाल में सध्धानतिक तोर पर है तो लोकपाल के बारे में जो डिपार्टमेंट ऑफ परसनेल एंड ट्रेनिंग है डिपार्टमेंट ऑफ परसनेल ने एक नए नोटिफिकेशन एक नहीं अधी सूचना जारी किया ह जैसे जो बंदा किसी सिविल सर्वेंट की शिकायत दर्ज कराता है तो पहली शर्त उसमें ये बनाई गई है इस लोकपाल शिकायत रूल 2020 में कि उसे अपनी पहचान बतानी पड़ेगी और उसको अपनी बोनाफार्ड पहचान वैद पहचान उसको अपनी बतानी होगी उस में आर्ट वियन उसूची में उसमें से किसी भी लैंग्वेज में शिकायत दर्ज कराई जा सकती है वैसे इंग्लिश को प्राइडिटी अगर देंगे अगर हो जाए तो बहतर है अदरवाइस इसमें भी दर्ज करा सकते हैं जब तक किसी सिविल सर्वेंट के अगेंस्ट जो allegations आरोप लगाए गए हैं तो जब तक उनकी जाच पूरी नहीं हो जाती तब तक उस लोग से वक्की उस officer की जो identity है वो confidential रखी जाएगी उसे लीक नहीं किया जाएगा जब तक जाच नहीं हो जाती investigation नहीं हो जाती है इसमें प्राविजन ये भी किया गया है कि अगर प्राइम मिनिस्टर के विरूद कोई शिकायत आती है तो प्राइम मिनिस्टर के विरूद आने वाली इस शिकायत को entertain करने के लिए acknowledge करने के लिए final decision पूरी लोगपाल की bench लेगी लोगपाल की पूरी पीट बैठेगी यानि तो ये pandemic दुनिया में चल रहा है इस COVID-19 के आलोक में तबलीगी जमात काफी चर्चाओं में रही मार्च 2020 के महीने में तबलीगी जमात क्या है तो थोड़ा सा इसका historical background जान लेना हमारे लिए बहतर होगा क्योंकि examination के लिए current में importance हो जाता है देखो तबलीगी जमात चर्चा लोगों का एक congregation हुआ एक सभा हुई और तबलीगी जमात पर यारोप है कि इन्होंने बिना सूचना दिये उस congregation को किया उस सभा congregation में शामिल हुए विदेशी लोग भी विशेश कर इंडोनेशिया और मलेशिया के लोग उसमें शामिल हुए तो वहां से काफी चर्चाओं मे और विवादों में ये तबलीगी जमात आ गई तो तबलीगी जमात है क्या देगें तबलीगी जमात इसलाम धर्म की देवंदी विचार धारा को अपनाने वाला मानने वाला एक संगठन है और ये एक धार्मिक पुनरुथानवादी एक संगठन है धार्मिक पुनरुथान जमात का शाब्दीकर्थ क्या है इसका शाब्दीकर्थ है धर्म का प्रचार करने वाले लोगों का संगठन जमात कहते हैं और तब्लीग कहते हैं धर्म प्रचार को तो तब्लीगी जमात का शाब्दीकर्थ हुआ धर्म प्रचार को की सोसाइटी तब्लीगी जमात के स्थाप अपना ब्रिटिश पीरियड में 1926 में एक मुस्लिम उलेमा मुलाना मुहम्मद इलियास कांधलवी के द्वारा की गई थी और ये इस्पेशली जो मेवात रीजन है हरियाना और राजिस्तान के उन लोगों को धार्मिक पुनुरुथान के दायरे में लाने के लिए की गई थी नेक्स्ट सेशन इसके बाद फिर शुरू करेंगे थैंक्यू थैंक्यू वरी मिच्छ